अगर आप chardham yatra पर उत्तराखंड आ रहे हैं तो सावधान हो जाइए। chardham yatra पर पंजीकरण तारीख से पहले अगर आप यात्रा के लिए पहुंचे तो आपकी मुश्किल बढ़ सकती है। chardham yatra में श्रद्धालुओं के सैलाब को देखते हुए पंजीकरण व्यवस्था का सख्ती से पालन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अधिकारियों को पंजीकरण व्यवस्था का सख्ती से पालन कराने के निर्देश दिए हैं। साथ ही मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को यात्रा के सभी मार्गों के एंट्री पॉइंट पर चेक पोस्ट बनाकर सख्ती से चेकिंग अभियान चलाने के भी निर्देश दिए हैं। जो वाहन गैर पंजीकरण तीर्थ यात्रियों को यात्रा पर ले जा रहे हैं, उन पर भी कार्रवाई करने के निर्देश सीएम धामी ने दिए हैं। धामी ने कहा कि यात्रा से सिर्फ उत्तराखंड ही नहीं, पूरे देश के श्रद्धालुओं की आस्था जुड़ी हुई है। हमारा प्रयास होना चाहिए कि यात्रा पर आने वाले श्रद्धालु यहां से अच्छा संदेश लेकर जाएं। यात्रा का संचालन सुगम और सुरक्षित हो, इसके लिए सभी विभाग समन्वय के साथ काम करें। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को chardham yatra से जुड़ी व्यवस्थाओं का स्थलीय निरीक्षण करने और तीर्थ यात्रियों से बातचीत कर फीडबैक लेने और उसी के अनुरूप व्यवस्थाओं में परिवर्तन करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि मेरा समस्त यात्रियों से अनुरोध है कि स्वास्थ्य परीक्षण, मौसम संबंधित जानकारी लेने के बाद ही अपनी यात्रा को शुरू करें और प्रशासन द्वारा जारी निर्देशों का पालन जरूर करें। वहीं मुख्यमंत्री धामी ने निर्देश दिए हैं कि चार धामों में मंदिर के 50 मीटर की परिधि में video बनाने, reel बनाने पर रोक रहेगी। हालांकि श्रद्धालुओं के लिए मोबाइल साथ में रखने पर रोक नहीं है। श्रद्धालु अपने साथ मोबाइल रख सकते हैं, लेकिन video या reel शूट नहीं कर पाएंगे। इससे पहले मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने निर्देश दिए थे कि chardham yatra में मंदिर से 200 मीटर तक मोबाइल प्रतिबंधित रहेंगे। मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि फेक न्यूज़ या video के माध्यम से यात्रा को बदनाम करने वाले तत्वों के विरुद्ध तत्काल एफआईआर दर्ज करवाई जाएगी। उत्तराखंड में chardham yatra को लेकर श्रद्धालुओं में जबरदस्त उत्साह है। पहले हफ्ते में ही रिकॉर्ड संख्या में श्रद्धालु चारों धामों के दर्शन कर चुके हैं। आपको बता दें कि chardham yatra के लिए अब तक 27 लाख से अधिक लोग पंजीकरण करा चुके हैं, जबकि तीन लाख चौंतीस हजार सात सौ बत्तीस तीर्थयात्री दर्शन कर चुके हैं। kedarnath में अब तक एक लाख पचपन हजार पाँच सौ चौरासी, gangotri में तिरसठ हजार अठहत्तर, यमुनोत्री में सत्तर हजार चार सौ तैंतीस और badrinath में पैंतालीस हजार छः सौ सैंतीस तीर्थयात्री दर्शन कर चुके हैं। उत्तराखंड से जुड़ी तमाम खबरें पाने के लिए आज ही Subscribe करें हमारा Youtube चैनल और अगर आप इस video को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को ज़रूर लाइक करें और video को शेयर करना ना भूलें।